नमस्कार जी, मैं मंजू। आज मैं आपको एक ऐसे प्लांट के बारे में बताऊंगी जो कि ना तो उसे कोई खाद की ज़रूरत होती है और ना तो उसे मिट्टी की ज़रूरत होती है। और छोटे से आप एक pot में, छोटे से बाउल में इसे ग्रो कर सकते हैं और लंबे टाइम तक ये जो है आपके गार्डन में खिलता रहेगा। तो मैं बात कर रही हूँ water hyacinth की। तो ये देख रहे हैं फूल लंबे टाइम से मेरे गार्डन में इसमें आ रहे हैं। मैंने इस पे वीडियो भी बनाए। तो मैंने पहले बड़े pot में ये डाले हुए थे, अभी भी हैं उसमें। और ये इतने जल्दी फैलते हैं कि मुझे निकाल निकाल के काफ़ी कुछ तो मैंने बांट दिए। और फिर मैंने ये जो गली मोहल्ले में प्लास्टिक वाले जो ये पॉट्स बेचते हैं, तो दस दस रुपये का ये एक टोकरी लेके इसमें बस कटिंग करके मैंने लगा दिया। और ये देखो इसी में ही खिलना शुरू हो गया और इसी में मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो ये इतने सुंदर लगते हैं, इसकी हरी भरी पत्तियाँ। तो आजकल जैसे बरसात के दिन हैं तो ये देख रहे हैं, तो इस टाइम जो है कीड़े कई तरह के होते हैं। तो अगर आप लोग जैसे कोई पेस्टिसाइड वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो कंट्रोल हो जाता है। तो इस टाइम मैं किसी भी ज़्यादातर पेस्टिसाइड का इस्तेमाल नहीं करती। वैसे तो मैं ऑर्गेनिक चीज़ों का ही इस्तेमाल करती हूँ, पर क्योंकि ये नहीं पता होता है कि बरसातों में थोड़ी देर के बाद ही बरसात आ जाए और जो आपने पेस्टिसाइड का छिड़काव किया है तो वो फिर उसी टाइम असर ख़त्म हो जाए, तो इसलिए मैं थोड़ा कम ही करती हूँ, क्योंकि ये जो इस टाइम जो कीड़े होते हैं इनकी लाइफ बहुत ही कम होती है। तो ये करना क्या है मैं आपको बताती हूँ। बस इसको डिवीज़न से किसी भी बाउल में आप छोटे से बाउल में डाल दीजिए। ये जो मैंने ऑनलाइन शॉपिंग की थी, पॉट्स मंगवाए हैं, तो मैंने इसी में ये डाल रखे हुए हैं। और ये इतने फूल, ढेरों फूल जब से मेरे गार्डन में आए हैं, तो ये गर्मियों पर भी बिल्कुल हरे भरे, जैसे गर्मियों में दूसरे प्लांट चला पाना बहुत ही मुश्किल होता है, तो ये पानी वाले प्लांट्स बहुत ही बढ़िया रहते हैं। और ये बस इन्हें कोई चार पाँच घंटे की सुबह की धूप मिल जाए, चार घंटे की भी मिल जाए तो काफ़ी रहती है। तो इसमें लगातार जो फूल हैं आते ही रहते हैं। तो ये आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं, तो आप लगा दीजिए। तो बस यहीं से मैंने डिवीज़न से ये कट करके, जैसे ये न्यू न्यू प्लांट्स ये बन रहे हैं, तो यहाँ से कट करके एक प्लांट मैंने उसमें डाल दिया, छोटे से उसमें प्लास्टिक pot में डाल दिया, तो वहीं से खिलना स्टार्ट हो गया। तो इस तरह से आप इसे कर सकते हैं और केयर भी कोई ख़ास नहीं है। बस कुछ टाइम के बाद जब मुझे लगता है कि पानी थोड़ा नीचे हो गया तो मैं हल्का सा पानी डाल देती हूँ। तो जब मैंने इसमें ग्रो किए थे तो मैंने हल्की सी थोड़ी सी कुछ चार पांच मुट्ठी जो मिट्टी की भी डाल दी थी। तो उस वाले जो बाउल में तो मैंने वो मिट्टी भी नहीं डाली है, कुछ भी नहीं, खाली पानी डाला है, बस इसकी रूट्स हैं। तो ये मल्टीप्लाई होते रहते हैं और कुछ कुछ दिन के बाद इन्हें निकालते रहना चाहिए। और इनका फर्टिलाइज़र भी, लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बहुत बढ़िया कमाल के होते हैं, वो अपने गार्डन में इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो ये देखा आपने इस तरह के ये टोकरी, ये साल भर भी अगर चल जाती है तो बहुत ही बढ़िया दस दस रुपए की है। तो चलो उनका बेचारों का भी काम चल जाता है, तो जो बेचने आते हैं और हमारा भी चल जाता है। तो इस तरह से बस ये ऐसे कटिंग करके ऐसे ही मैंने रख दिया इसको जड़ों के साथ, कुछ नहीं किया। ये देखिए ऐसे बस, ये रूट्स देखिए इसकी कितनी है। ये मैंने ना कुछ मिट्टी डाली, कुछ नहीं डाला और इसको ऐसे ही रख दिया मैंने। तो पहले दिन तो जब मैंने रखा था तो ये ऐसे लुढ़क रहा था, फिर अब ये थोड़ी रूट्स इसकी फैल गई तो फिर ये ऐसे इस तरह से। तो आप ये है कि इसके, क्योंकि एक ही प्लांट है अभी मल्टीप्लाई इसके ये एक निकल रहा है, तो यहीं से कट करके आप कहीं और भी ये देखा आपने, ये जैसे रूट्स हैं, ये रूट्स हैं, ये रूट्स हैं ना, तो यहीं से कट करके आप इसे अलग बाउल में भी डाल सकते हैं। जैसे ये ये यहाँ से तोड़ा, ये यहाँ से बड़ी आसानी से ये टूट जाते हैं ऐसे ये। तो ये रूट्स एक दूसरे से चिपकी हुई हैं, तो क्योंकि इसी का ही तो हिस्सा है ये, इसी में से ये न्यू निकल रहा था। तो ये देखिए रूट्स, ये मैं बताती हूँ आपको, ये ये देखिए नए नए, ये देखा न्यू न्यू रूट्स ये निकल रही हैं। तो यही ये फैल जाएँगी और इसी में से न्यू ग्रोथ होगी और इसी में से फूल आना फिर शुरू हो जाएँगे। तो इस तरह से आप ये इसे ग्रो कर सकते हैं। बस पानी में ही रखना और कुछ नहीं रखना, और जो चार एक घंटे की धूप मिल जाए तो वो काफ़ी है। तो बस ये करना है। तो अब मैंने इसको हिला दिया है, रूट्स इसकी डिस्टर्ब हो गई हैं। तो अगर आप चाहें तो थोड़े छोटे छोटे पत्थर भी डाल सकते हैं इसमें, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से चलता है। तो ये देखा कितना बढ़िया प्लांट, ना तो इसे किसी खाद की ज़रूरत है और ना ही इसे मिट्टी की ज़रूरत है। बस विंटर के टाइम जब इसमें कुछ टाइम फूल नहीं आते हैं तो ये डोरमेंसी पीरियड में होते हैं, तो एक छोटे सा टब लेके इतना ही जितना मैंने ये बताया है, थोड़ी सी मिट्टी डाल के उसमें डाल सकते हैं। तो ये क्योंकि गर्मियों में बहुत अच्छे प्लांट्स चलते हैं, तो फिर जो इनकी रूट्स को गर्माहट मिलती रहेगी, तो उसमें ये फिर अच्छे से चलेंगे और फिर स्प्रिंग से फिर ये फूल देना स्टार्ट करेंगे और विंटर से पहले तक लंबे टाइम तक देते ही रहेंगे। और वैसे भी इस प्लांट को जो है अगर घर में लगाया जाए तो बहुत ही भाग्यशाली प्लांट माना जाता है। तो मेरा ख्याल है अब आप समझ गए होंगे। तो मुझे एक्वाटिक प्लांट्स लगाना भी बहुत पसंद है और इनकी कोई ख़ास केयर भी नहीं करनी पड़ती। तो देखा आपने, आज मैंने आपको एक कितना बढ़िया छोटे से pot में से ग्रो करना सिखाया है। वैसे तो पहले भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, पर तब इसे बड़े pot में लगाया था। तो अगर छोटे से pot में भी डालते हैं तो उसमें भी फूल इसके आ जाते हैं। नमस्ते जी, शुक्रिया।
चलते चलते मैं आपको ये बता दूँ हाँ मेरे यहाँ रात के टाइम बारिश हुई थी तो आपको गिल्ला दिख रहा होगा, कुछ सूखा कुछ गिल्ला। तो ये आप डैम से आपको खूब सारे इसके प्लांट मिल जाएँगे, जहाँ नदियों के किनारे जो पानी खड़ा होता है तो वहाँ भी ये मिल जाएँगे। तो झील वगैरह में तो वहाँ से आप ले आइए और इन्हें ग्रो करिए। और गर्मियों में बहुत प्यारे इसके फूल गर्मियों से, स्प्रिंग से आना स्टार्ट होते हैं और इतने प्यारे खूबसूरत लगते हैं ये।